Hello Class 5th students, बच्चों आज हम चैप्टर 11 रीड करने वाले हैं हिंदी पाठमाला में, जिसका नाम है कोणार्क का सूर्य मंदिर। तो इस चैप्टर में हम जानेंगे कोणार्क मंदिर के बारे में कि कैसे ये बना, कैसे इसकी स्थापना हुई। उससे पहले हम देखेंगे कि पेज नंबर 85 पर आपको भारत के कुछ प्रसिद्ध धार्मिक स्थल दिए हुए हैं, जिनको पहचान कर आपको उनके नाम लिखने हैं उनके सामने। तो ये 85 पेज नंबर पर आपको करना है। बच्चों, किसी भी देश की संस्कृति उसके लोगों के हृदय और आत्मा में बसती है। चलिए हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। सन 1245 की बात है, उड़ीसा में नरसिंह देव नामक एक राजा थे। एक दिन राजा समुद्र तट पर टहल रहे थे। समुद्र की जल तरंगें तटों को छू रही थी। तभी अचानक राजा ने सोचा, क्यों ना एक ऐसा मंदिर बनवाया जाए जो समुद्र तट पर हो तथा उसके द्वार और सीढ़ियों को सागर की लहरें धोती रहें। सूरज की पहली किरण मंदिर में स्थित देवता के चरण स्पर्श करे। अनेक शिल्पी आए और चले गए। शिल्पी होते हैं वास्तुकार, लेकिन कोई भी राजा की कल्पना के अनुसार मंदिर का निर्माण नहीं कर सका। इसी समय राजा को शिबोई सांतरा नाम की शिल्पी के विषय में सूचना मिली। उसने अनेक भव्य मंदिरों का निर्माण किया था। इसकी चर्चा पूरे उड़ीसा में हो रही थी। राजा ने उसे बुलवा, बुलावा भेजा और अपनी कल्पना के बारे में बताया। उसने राजा से कुछ समय मांगा और समुद्र तट की ओर चल दिया। समुद्र तट पर घूमते घूमते शाम हो गई। शिबोई थककर वहीं रेत पर सो गया। सुबह ठंडे स्पर्श से उसकी आंखें खुल गईं। उसने देखा कि सागर का जल उसके पांव पखार रहा था तथा सुनहरी किरण मुख पर पड़ रही थी। बस शिबोई को समझ आ गया था कि राजा के सपने का मंदिर कैसे बनाया जाए। वह हर्षपूर्वक राजा के पास आया और कहने लगा, महाराज, मैं आपकी कल्पना के अनुसार अनुरूप मंदिर बना दूंगा। आपको राजपुरोहित से शुभ मुहूर्त निकालना पड़ेगा ताकि नींव का पत्थर रखा जा सके। शुभ मुहूर्त में शिलान्यास कर दिया गया। अगले ही दिन शिबोई ने सागर के किनारे किनारे पत्थर डलवाने शुरू कर दिए। उसकी मेहनत रंग लाने लगी। मंदिर का सुदृढ़ सुदृढ़ आधार बन गया था। बारह वर्षों में मंदिर पूरी तरह बनकर तैयार हो गया। इस सूर्य मंदिर की ऊंचाई लगभग 235 फुट है। सन बारह सौ छप्पन ईस्वी में मंदिर का कार्य संपन्न हो जाने पर राजा बहुत खुश थे। अपने सपने को साकार रूप में देखकर उसने सभी शिल्पियों को बहुत सा धन देकर सम्मानित किया। कोणार्क का सूर्य मंदिर अपने आप में कला और कौशल का अद्भुत नमूना है। जिस समय वह बना था उस समय समुद्र की लहरें इस मंदिर के द्वार और सीढ़ियों को धोती थी। आज समुद्र इस मंदिर से दो किलोमीटर दूर खिसक गया है। कोणार्क मंदिर भगवा-, सूर्य भगवान के रथ के आकार का मंदिर है। बारह महीनों के प्रतीक बारह जोड़ी अलंकृत महाचक्र पहिए इस रथ रूपी मंदिर में बने हुए हैं। प्रत्येक महाचक्र की ऊंचाई लगभग तीन मीटर है। सूर्य के सात अश्वों के परिचायक के रूप में यहाँ भी सात विशाल घोड़ों की मूर्तियां हैं। वास्तव में सूर्य के सात घोड़े उसकी किरणों के सात रंगों के प्रतीक हैं। सूर्य के ये सात घोड़े सात दिनों का स्मरण कराते हैं। पहियों में बनी आठ तीलियां दिन की आठ पहरों का प्रतीक है।
पहियों पर बा, बहुत बारीक और सुंदर नक्काशी की गई है। पशु पक्षियों और विभिन्न देवताओं की मूर्तियाँ बनाई गई हैं। यह मंदिर सचमुच स्थापत्य कला की विशिष्ट धरोहर है। मंदिर की दीवारों और छतों पर बनी पशु पक्षियों, मनुष्यों, अप्सराओं, लताओं आदि की पच्चीकारी पर्यटकों का मन बरबस मोह लेती है। मंदिर के गर्भगृह में सूर्य की मूर्ति स्थापित है। प्रातःकाल जब सूर्य की किरणें विभिन्न मंडपों से होती हुई सूर्य की मूर्ति पर पड़ती है तो मूर्ति का मुख सौम्य और शांत दिखाई पड़ता है। मध्याह्न में सूर्य की किरणों के सीधे पड़ने से मूर्ति के चेहरे पर कठोरता और सायंकालीन सूर्य के प्रभाव से थकावट का भाव देखा जा सकता है। आज तो मंदिर का अधिकांश भाग टूट गया है, परंतु उस समय ये कितना भव्य रहा होगा उसकी तो सिर्फ कल्पना ही की जा सकती है। तो ये है वर्तमान सूर्य मंदिर।